नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है, बहुत बड़ी जो है कि खुशखबरी निकल कर आ रही है। आइए हम इसको पूरे डिटेल से देखते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि यहाँ पे हाईकोर्ट के द्वारा सरकार को आदेश जारी किया गया है कि आंगनबाड़ी वर्कर के साथ न तो जो है कि सरकार मनमाना जो है कि कर सकती है और न ही जो है कि कोई अधिकारी मनमाना कर सकते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि अधिकारी और सरकार आंगनबाड़ी वर्करों के साथ जो है कि मनमाना रवैया अपनाते थे, उसको जो है कि उस पर प्रतिबंध लगाई है यहाँ पे हाईकोर्ट के द्वारा। हाईकोर्ट के द्वारा कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी वर्कर के साथ जो है कि कोई मनमाना नहीं कर सकता है। आंगनबाड़ी वर्करों को जो है कि यहाँ पे मनमाना करने के बाद जो है कि आंगनबाड़ी वर्कर को दो लाख रुपए सरकार मुआवजा दे रही है, जिसके लिए हाईकोर्ट के द्वारा आदेश जारी किया गया। आइए हम इसको पूरे डिटेल से देखते हैं और जानते हैं। उससे पहले आप हमारी वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे हेडलाइन दिख रहा होगा कि आंगनबाड़ी सेविका को मिले दो लाख रुपए का मुआवजा, हाईकोर्ट का आदेश। तो आंगनबाड़ी सेविका को दो लाख रुपया मुआवजा दिया जा रहा है, जिसके लिए जो है कि हाईकोर्ट के द्वारा आदेश जारी किया गया है। ये आदेश जो है कि सरकार को जारी किया गया है, तीन महीने के भीतर भीतर आंगनबाड़ी सेविका को जो है कि ये मुआवजा दिया जाना है, मुआवजा जो है कि उपलब्ध कराना है, सरकार के लिए आदेश है। आइए देखते हैं मामला क्या निकल कर आ रहा है। बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी सेविका को मिले दो लाख रुपए का मुआवजा, हाईकोर्ट का आदेश। ये हाईकोर्ट का आदेश दिया गया है यहाँ पे बिहार सरकार को। बताया जा रहा है कि बिहार में आंगनबाड़ी सेविका की बहाली में गड़बड़ी को लेकर हाईकोर्ट ने नाराजगी जताते हुए आंगनबाड़ी सेविका को दो लाख रुपए का मुआवजा राज्य सरकार को देने के लिए आदेश जारी कर दिया है। बताया जा रहा है कि पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को इस मामले में गड़बड़ी करने वाले अधिकारी को चिन्हित करके उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई करने को आदेश जारी तथा जो है कि सरकार को तीन महीने के भीतर आंगनबाड़ी सेविका को दो लाख रुपए मुआवजा देने के लिए आदेश भी जारी कर दिया है। बताया जा रहा है कि गया जिले के बर्मा गांव में के निवासी रानी कुमारी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा जो है कि दायर याचिका की सुनवाई करने के बाद पटना हाईकोर्ट ने यह आदेश जारी किया गया है। तो ये जो है कि रानी कुमारी जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं उनके द्वारा याचिका दायर की गई थी। याचिका क्या दायर की गई थी कि नौ महीने ड्यूटी के बाद इनको जो है कि मनमाने तरीके से अधिकारियों द्वारा हटाया गया है। यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि याचिका दायर करने वाली रानी कुमारी आंगनबाड़ी सेविका की ओर से उनके वकील रोहित कुमार रोहित सिंह ने बताया कि हाईकोर्ट की बताया कि कोर्ट ने वार्ड नंबर छः की आंगनबाड़ी सेविका की नियुक्ति थी, लेकिन जो है कि नौ महीने तक जो है कि विभागीय काम करने के बावजूद आंगनबाड़ी सेविका को अधिकारियों के द्वारा मनमाने तरीके से पद मुक्त कर दिया गया, जबकि आंगनबाड़ी सेविका की कोई गलती नहीं थी। बताया जा रहा है कि इसके बाद अधिकारियों द्वारा जो है कि वार्ड नंबर छः के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया और जो है कि इस जगह पे दूसरी आंगनवाड़ी सेविका की नियुक्ति कर दी गई। राज्य सरकार की ओर से उनके वकील ने यह दलील दी है कि इसमें अधिकारियों की गलती है। इस पर जो है कि हाईकोर्ट के द्वारा कहा गया कि अधिकारियों की गलती के कारण आवेदन आवेदिका रानी कुमारी को मानसिक प्रताड़ना झेलनी पड़ी, इसलिए जो है कि आंगनवाड़ी सेविका को मुआवजे की हकदार हैं। बताया जा रहा है कि हाईकोर्ट ने इस बात को मद्देनजर रखते हुए राज्य सरकार को 2 लाख रुपया मुआवजा आंगनबाड़ी सेविका को देने के लिए आदेश जारी किया है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि राज्य सरकार के द्वारा कहा गया है कि ये भी अधिकारियों की गलती है जो आंगनबाड़ी वर्कर को हटाई है, तो इसमें जो है कि अधिकारियों की गलती है। जो है कि हाईकोर्ट के द्वारा कहा गया कि अधिकारियों की गलती के कारण आंगनबाड़ी सेविका को जो है कि मानसिक प्रताड़ना झेलनी पड़ी, जिसके लिए आंगनबाड़ी सेविका जो है कि मुआवजे के हकदार हैं। हाईकोर्ट को आदेश जारी किया गया, हाईकोर्ट द्वारा आदेश जारी किया गया है सरकार को कि सरकार तीन महीने के भीतर आंगनबाड़ी सेविका को 2 लाख रुपया मुआवजा उपलब्ध कराए। यहाँ पे बताया जा रहा है कि मनमाने तरीके से आंगनबाड़ी वर्कर को हटाया गया है, जो इनके द्वारा 9 महीने तक जो है कि ड्यूटी की गई है विभाग के, और उसके बाद जो है कि इनको मनमाने तरीके से हटाया गया है। बताया जा रहा है कि हटाए जाने के बाद वार्ड नंबर छः पे के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए जो है कि विज्ञापन जारी किया गया तथा दूसरी आंगनबाड़ी सेविका की नियुक्ति भी कर दी गई। उसके बाद जो है कि ये कोर्ट गई, कोर्ट द्वारा जो है कि ये आदेश जारी किया गया। पुनः जो है कि इनकी बहाली की भी बात कही गई है, आदेश जारी किया गया है। तो आंगनबाड़ी बहनों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है कि अब जो है कि मनमाने तरीके से न तो सरकार कर सकती है और न ही आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ जो है कि अधिकारी मनमाने तरीके से मनमाना कर सकते हैं। तो ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है, जो कि हम आपको पूरे डिटेल से दिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले किसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।